नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से हमारे YouTube channel में। दोस्तों, पूरे 90 सालों के बाद 23 अप्रैल दिन मंगलवार को दिखेगा चैत्र पूर्णिमा का चांद। माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से 12 राशियों में से चार राशि वालों की लगेगी लॉटरी। ये चार राशि वाले होंगे माला माल। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें, माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से पूरे 90 सालों के बाद 23 अप्रैल दिन मंगलवार को पूर्णिमा के दिन बन रहे दिव्य दुर्लभ महाशुभ संयोग महालक्ष्मी योग में अब 12 राशियों में से चार राशि वालों की किस्मत चमकने वाली है। दोस्तों, इन चार राशि वालों के इस दिन यानी चैत्र पूर्णिमा के दिन लॉटरी लगने वाली है। ये चार राशि धन से मालामाल होने वाली है। स्वयं धन की देवी माँ लक्ष्मी अब इन चार राशि वालों के घर इस दिन यानी पूर्णिमा के दिन पधार रही है, जिससे अब इन चार राशि वालों के जीवन के सभी दुख, दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं। अब इन चार राशि वालों के जीवन में माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से आने वाली है अपार खुशियाँ, जिससे अब इन चार राशि वालों का जीवन बदल जाएगा। दोस्तों, ये चार खुशकिस्मत और भाग्यशाली राशियाँ कौन सी है जिनकी 23 अप्रैल दिन मंगलवार को चैत्र पूर्णिमा के दिन महालक्ष्मी योग बनने से लॉटरी लगने वाली है? ये चार राशि वाले इस दिन मालामाल होने वाले हैं। यूं कहें कि स्वयं विधाता भी अब इन्हें नहीं रोक सकते। अब इन चार राशि वालों को मालामाल बनने से, करोड़पति बनने से चैत्र पूर्णिमा के दिन। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको उन्हीं चार खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों के बारे में बताने वाले हैं, इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें। बिल्कुल भी वीडियो को आप मिस ना करें, क्योंकि ये वीडियो इन चार राशि वालों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है। वीडियो शुरू करें सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, माँ लक्ष्मी के सच्चे भक्त इस वीडियो को एक लाइक अभी करें। कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी अवश्य लिखें, जिसे माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद आपको सीधे प्राप्त हो सके और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करें। दोस्तों, आपको बता दें, हिंदू पंचांग के अनुसार चैत्र माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि पर हिंदू नववर्ष की पहली पूर्णिमा पड़ती है। इसे चैत्र पूर्णिमा और चैती पूनम के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन चंद्रदेव अपने पूर्ण आकार में होते हैं। चैत्र पूर्णिमा पर भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की पूजा की जाती है। साथ ही शुभ फल की प्राप्ति के लिए व्रत भी किया जाता है। ऐसे में आइए जानते हैं चैत्र पूर्णिमा की डेट और पूजा विधि के बारे में। आपको बता दें, चैत्र माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि आरंभ 23 अप्रैल 2024 को सुबह तीन बजकर पच्चीस मिनट से शुरू होगी। चैत्र माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि समाप्त 24 अप्रैल 2024 को सुबह पाँच बजकर अठारह मिनट तक रहेगी। चैत्र पूर्णिमा के दिन चंद्रमा अपनी सभी कलाओं से परिपूर्ण रहता है, इसलिए चैत्र पूर्णिमा के दिन चंद्रदेव की पूजा करने का विधान है। मान्यता है कि इस दिन भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की पूजा और व्रत करने से साधक को सुख सौभाग्य की प्राप्ति होती है। आपको बताना चाहेंगे कि पूर्णिमा तिथि का विशेष लाभ लेने के लिए चैत्र पूर्णिमा के दिन ब्रह्म मुहूर्त में उठकर सभी कामों से निवृत्त होकर स्नान आदि कर लें। इसके बाद चौकी पर लाल कपड़ा बिछाकर भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की मूर्ति स्थापित करें। दीपक जलाकर भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की पूजा करें। इसके साथ ही इस दिन कनक धारा स्तोत्र और मंत्रों का जाप करना चाहिए। अंत में आरती करें और फल, खीर, मिठाई आदि चीज़ों का भोग लगाएं। लोगों में प्रसाद का वितरण करें। इसके बाद ब्राह्मण या गरीबों को श्रद्धा अनुसार दान अवश्य दें। दोस्तों, अब बात करते हैं उन चार राशि वालों के बारे में जो कि इस दिन यानी कि पूर्णिमा के दिन महालक्ष्मी योग दुर्लभ महाशुभ संयोग बनने से चार राशि वालों की लॉटरी लगने वाली है। करोड़पति बनने वाले हैं, धन से मालामाल बनने वाले हैं ये चार राशि वाले। यूं कहें कि स्वयं विधाता भी इन्हें रोक नहीं सकते। इन चार राशि वालों को पूर्णिमा के दिन करोड़पति बनने से और मालामाल बनने से। तो चलिए शुरू करते हैं। कौन-कौन सी है वो चार भाग्यशाली राशियां जिन पर माता लक्ष्मी बहुत प्रसन्न हैं, मेहरबान हैं और दोनों हाथों से धन की वर्षा करने वाली है। अब इन चार राशि वालों पर तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, माँ लक्ष्मी को धन की देवी कहा जाता है। सनातन धर्म के शास्त्रों और पुराणों में वर्णित है कि यदि किसी पर धन की देवी माँ लक्ष्मी की कृपा हो जाती है तो उसके घर कभी धन और वैभव की कमी नहीं होती। लेकिन क्या आप इस बात से परिचित हैं कि माँ लक्ष्मी का स्वभाव बेहद चंचल माना जाता है? ऐसा कहा जाता है कि धन की देवी माँ लक्ष्मी एक जगह टिक कर नहीं रह पाती। यही वजह है कि मनुष्य के जीवन में धन संबंधी उतार चढ़ाव हमेशा आते ही रहते हैं। धन की देवी को प्रसन्न करने के लिए लोग तमाम प्रकार के उपाय भी करते हैं। धन की देवी को प्रसन्न करने के लिए लोग तमाम प्रकार के उपाय भी करते हैं, जिससे माँ खुश होकर व्यक्ति को मालामाल बनाती है। दोस्तों, आज के समय में इंसान को कई तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। इसका सबसे पहला कारण आर्थिक तंगी है।
इसके अतिरिक्त मनुष्य के जीवन में ऐसे उतार चढ़ाव ग्रहों की चाल से भी निरंतर होते रहते हैं। इसलिए मनुष्य हमेशा से ही भविष्य को लेकर काफ़ी उत्सुक रहते हैं। इसी क्रम में इस बार विशेष महासंयोग बन रहा है, जिसमें माँ लक्ष्मी अब बारह राशियों में से चार राशियों पर बहुत अधिक प्रसन्न हो गई है और इन पर अपनी कृपा दृष्टि बरसाने वाली है। आपकी जानकारी के लिए बता दें, जैसा कि हमने बताया है कि मनुष्य के जीवन में ग्रहों की चाल का बहुत बड़ा महत्व होता है। इनकी चाल से सीधा हमारे सामान्य जीवन पर असर पड़ता है। कभी कोई ग्रह किसी राशि के लिए खुशियाँ लेकर आता है तो कभी दिक्कतों का सामना भी करना पड़ता है। इसी क्रम में इस बार की बात संयोग से माँ लक्ष्मी इन चारों राशि वालों पर बहुत अधिक प्रसन्न हो गई है। यूँ कहें कि इन चार राशि वालों की अब लॉटरी लगने वाली है। ऐसा संयोग जीवन में कभी-कभी ही आता है जिसमें माँ लक्ष्मी अब चार राशियों पर अपनी कृपा बरसाने वाली है। दोस्तों, अब इन चार राशि वालों के जीवन में माँ लक्ष्मी का, माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से अपार खुशियों की प्राप्ति होने वाली है। जिन चार राशियों पर माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा होने वाली है, उन सब भाग्यशाली राशियों में पहली राशि है कन्या राशि। कन्या राशि वालों को बता दें, माँ लक्ष्मी आप लोगों के जीवन में बड़ा परिवर्तन लाने वाली है। जी हाँ दोस्तों, आपके लिए समय अत्यंत शुभ रहने वाला है और माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से आपको धन लाभ की प्राप्ति होने वाली है। धन संबंधित अनेक प्रकार के लाभ आपको प्राप्त होने वाले हैं। धन प्राप्ति के अनेक अवसर कन्या राशि वालों अब आपको माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से प्राप्त होने वाले हैं। माँ लक्ष्मी स्वयं आपके घर पधार रही है। आपकी झोली अब खुशियों से भरने वाली है। जल्दी ही आप सारी कठिनाइयों का सामना कर पाएंगे और आप अपने जीवन में सफलता प्राप्त करेंगे। आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होगा और आपका जीवन सुखमय बनेगा। साथ ही साथ जो लोग व्यापार करते हैं उनको व्यापार में अधिक मुनाफा होगा। साथ ही साथ जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें नौकरी संबंधित कोई बहुत बड़ी खुशखबरी प्राप्त होने वाली है। कन्या राशि वालों, कहना गलत नहीं होगा, माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से अब आपके जीवन में खुशियों का भंडार आने वाला है। माँ लक्ष्मी अब आपके जीवन में खुशियाँ भरने वाली है। आपके जीवन में अब आपको अनेक प्रकार के लाभ, धन लाभ और बड़ी-बड़ी सफलताओं की प्राप्ति होने वाली है, जिससे आपका जीवन बदल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि आती है वो है मेष राशि। मेष राशि वालों को बता दें, आपकी कुंडली में जबरदस्त महालक्ष्मी योग बन रहा है। ये संयोग कभी-कभी ही बनता है, जिसके कारण आपको माँ आपके लिए माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से समय बहुत ही उत्तम रहने वाला है। आप जल्दी ही किसी ऐसे व्यक्ति से मुलाकात करेंगे जो आपके जीवन की दशा पूरी तरह से बदल देंगे। जी हाँ दोस्तों, अब आपके जीवन में सुख सुविधाओं की कोई कमी नहीं रहेगी। आपकी किस्मत में माँ लक्ष्मी की कृपा से ऐसा बदलाव आएगा कि आपको हर जगह से अब लाभ ही लाभ मिलेगा। आपको व्यापार में भरपूर लाभ मिलने वाला है। जो लोग व्यापार करते हैं उनका व्यापार दिन दुगना रात चौगुना तरक्की करेगा। आपको हर जगह से अब लाभ ही लाभ मिलेगा। साथ ही साथ जो लोग नौकरी करते हैं या नौकरी की तलाश में हैं, उनकी मनचाही इच्छा पूरी होगी। उन्हें मनचाही नौकरी मिलेगी और तरक्की भी, प्रमोशन, वेतन वृद्धि के भी योग हैं। मेष राशि वालों, माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से अब आपको धन प्राप्ति के अनेकों अवसर प्राप्त होने वाले हैं। साथ ही साथ जो लोग संतान प्राप्ति के इच्छुक हैं, उनको माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से संतान प्राप्ति का भी सुख मिलने वाला है। कहना गलत नहीं होगा, माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से मेष राशि वालों अब आपके जीवन में खुशियाँ ही खुशियाँ आने वाली है। अब आपके जीवन में बड़ा परिवर्तन होने वाला है। माँ लक्ष्मी स्वयं आपकी झोली खुशियों से भरने वाली है, जिससे आपका जीवन बदल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों को बता दें, माँ लक्ष्मी अब आपके ऊपर बहुत अधिक प्रसन्न हो गई है। आपके ऊपर माँ लक्ष्मी की ज़बरदस्त कृपा बन रही है, जिसकी वजह से आपके घर में सुख समृद्धि आएगी और पैसा बढ़ेगा। अधिक धन लाभ अब आपको होने वाला है। कुंभ राशि वालों जल्दी कोई नया काम शुरू कर सकते हैं, जिसमें आपको सफलता प्राप्त होगी और आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होगा और आपके घर परिवार में शांति बनी रहेगी। आपको बता दें कुंभ राशि वालों, जो लोग व्यापार करते हैं उनको व्यापार में अधिक मुनाफा मिलने वाला है। उनका व्यापार दिन दुगना रात चौगुना तरक्की करेगा। साथ ही साथ जो लोग विदेश में जाकर नौकरी या पढ़ाई करने का सपना देख रहे हैं तो वो सपना ज, उनका जल्दी ही पूरा होगा। माँ लक्ष्मी की कृपा से आपकी सभी काम अब बहुत आसान तरीके से होने वाले हैं। आपको सालों साल से रुके हुए काम अब सफलतापूर्वक पूरे होंगे। आपको हर जगह से अब कुंभ राशि वालों लाभ मिलने वाला है। माँ लक्ष्मी की ज़बरदस्त कृपा आपके ऊपर बन रही है। यूँ कहें कि आपको जल्दी ही अब लॉटरी लगने वाली है। कुंभ राशि वालों, माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से अब आपको अनेक प्रकार के धन लाभ प्राप्ति के योग हैं और आपके जीवन में अब बड़ा परिवर्तन होने वाला है, जिससे आपकी खुशियों का ठिकाना नहीं रहेगा और आपका जीवन बदल जाएगा।
जी हाँ दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि वालों को बता दें कि माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा आपके ऊपर बन रही है, जिसे आपको बहुत ज़्यादा आर्थिक लाभ होगा और इसके साथ ही पूर्व में की गई आपकी मेहनत का परिणाम अब आपके सामने आएगा। व्यवसाय में आपकी योग्यता का प्रदर्शन अब सभी लोग देखेंगे। तुला राशि वालों, अब आप देखिए कि आपके जीवन में बड़ा परिवर्तन हो रहा है। जी हाँ दोस्तों, माँ लक्ष्मी आपके जीवन में अब ऐसा परिवर्तन लाने वाली है जो आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। आपके जीवन में अब खुशियाँ आने वाली है। जी हाँ दोस्तों, आपका व्यापार दिन दुगना रात चौगुनी तरक्की करेगा। समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा। आपको मित्रों का पूरा सहयोग प्राप्त होगा। लक्ष्मी योग के कारण जबरदस्त कमाई होगी। अब आपको अनेकों प्रकार के लाभ, धन लाभ तुला राशि वालों प्राप्त होने वाले हैं। साथ ही साथ जो लोग नया वाहन या मकान खरीदने को लेकर योजना बना रहे हैं तो वो योजना इनकी अवश्य सफल होगी। साथ ही साथ जो लोग संतान प्राप्ति के इच्छुक हैं उन पर संतान प्राप्ति का सुख मिलने वाला है। जी हाँ दोस्तों, कहना गलत नहीं होगा, तुला राशि वालों अब माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से आपको हर जगह से लाभ ही लाभ मिलेगा। नौकरी करने वालों को नौकरी में पदोन्नति और वेतन वृद्धि के योग हैं। जो लोग नौकरी की तलाश में हैं उन्हें मनचाही नौकरी प्राप्त होने वाली है। कहना गलत नहीं होगा तुला राशि वालों, माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से आपकी सभी इच्छाएं पूर्ण होंगी। समय अब पूरी तरह से आपके पक्ष में रहेगा। जी हाँ दोस्तों, ये है वो भाग्यशाली राशियाँ जो माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से अब धन से मालामाल होने वाली है। यूं कहें कि इन चार राशि वालों को करोड़ों का धन मिलने वाला है। ये चार राशि वाले मालामाल होने वाले हैं। इन चार राशि वालों को माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से इनके जीवन में अनेकों प्रकार का लाभ, धन लाभ और बड़ी सफलताओं की प्राप्ति होगी, जिससे इन राशि वालों का जीवन बदल जाएगा। दोस्तों, माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। दोस्तों, आपसे अनुरोध है आप कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय माँ लक्ष्मी ज़रूर लिखें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। जय माँ लक्ष्मी।